मौसरी बहन की लड़की की इंगेजमेंट के कार्यक्रम में शामिल होकर मा बेटे मोटर साइकल से वापस आ रहे थे रास्ते में सामने से आ रही कार ने उनकी मोटर साइकल में टक कर मार दी जिसमें मा घायल हो गई और बेटे की मौत हो गई पुलिस ने मृतक के शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया जिला अस्पताल की मोर्चरी पर मौजूद मृतक के भाई लाल बहादुर राठोर ने बताया की मोटर साइकल में टक कर मार दी टक कर मारने के बाद कार फरार हो गई उमेश राठोर और उनकी मा प्रेमवती गंभीर रूप से घायल हो गए घायलों को जिला अस्पताल लेकर पहुँचे जहां डाक्टर ने उमेश राठोर को मृत घोशित कर दिया प्रेमवती को उपचार के लिए अस्पताल में भरती कर आया है मौत की सूचना मिलते ही परिवार में कोहराम मच गया पुलिस ने शव का पंच नामा भर कर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया ये मेरे बड़े भाई हैं उमेश राठोर और ये मेरी मौसरी भेन की बेटी की इंगेजमेंट का प्रोग्राम था वहां गाजी पुर कुंडा गए हुए थे और ये बाहर मंडल पुर जो पुल बना हुआ है उदर से बापस आ रहे थे पांच पचास पे तो ये घटना लगभग छे बजे की है तेज रपतार से एक फोरबीलर आ रही थी भाईया को बिल्कुल सामने से टक कर मारी थी तो उन्होंने उस कार का नंबर उन्हों तब देख लिया था और हमारे रिलेटिव बराबर गाउं में हमारे रिलेटिव रहते थे जहां गए हुए थे गाजी पुरुकंडा तो मतलब हमारे जो मोसेरे भाई थे तो उनको नंबर उन्होंने सेर कर दिया तो ऐसे सारवजिनिक मंच पे तो मैं यह नंबर नहीं बताना चाहूँगा लेकिन एक दू दिन के बाद ये हम जरा इस से अंतोष्टिस ने पड़ले इसके बाद हम कारभाई की मांग करेंगा हमें आसा है कि सरकार पूरा घंडाए बाद हम उनको यहां पर लेके आये थे मैं एम्बूलेंस को फोन किया था तो वह यहां पर बरेली लेके आई थी हास्पिटल की बाहरी जैसे यह आये थे वैसी खतम हो गये थे वह डाक्टर ने उन्हें मिरत वोस्तिस कर दिया गंबी रूप से घायल है और पूरा ये वाला पोर्शन उनका भी डिश्ट्रॉय हो चुका है बहिया हमारे मसी अग्रिकल्चर्स थे पेश्टिसाइड उनकी दुकान भी थी और घर पर खेती बाली भी दिख़ाते थे और बाकि सोशल वरकर भी थे भी हमारे टूबीलर वाइक से आ रहे थे www.azadnationnews.com